Students, welcome to my YouTube channel. मैं वीडियो सीरीज़ में आप लोगों को नवंबर 2020 के सॉल्यूशंस कवर करवा रही हूँ। एक वीडियो पहले ही आप लोगों को मिल चुकी है जिसमें मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए थे। साथ में मैंने ये भी बताया था कि ज़रूरी नहीं है अपकमिंग एग्जाम में वही क्वेश्चन आए, तो उन टॉपिक्स के बारे में आप लोगों को और डिटेल में भी पता होना चाहिए, जो कि मैं आज इस क्लास में नेक्स्ट उसी के रिगार्डिंग कुछ चीज़ें आपको समझाऊंगी जो आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए तो dear students, this is my profile on Unacademy, तो you can search Nisha Mittal over there, because वहाँ पे भी मैंने बहुत सारा free study material and content post किया हुआ है। अनअकैडमी के ऊपर इन दिनों में 14 नवंबर को जो है Unacademy championship test start हो रहा है कंप्यूटर साइंस का, आप उसको एनरोल कर लीजिए, उसका आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा आपके पेपर में। साथ में और क्या है न्यू अनअकैडमी के ऊपर, उसकी मैं स्टार्टिंग में नॉलेज देना चाहूँगी, फिर आपको हम तुरंत टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो वो क्या है, स्पेशल क्लासेस। अनअकैडमी के ऊपर स्पेशल क्लासेस जो होती हैं बिल्कुल फ्री होती हैं, जिनका लाइव एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहता है। ठीक है, उनमें आप बहुत टॉपिक इजीली एजुकेटर से समझते हैं। इसी सीरीज़ में हर संडे मैं आपकी स्पेशल क्लास 9:30 AM ले रही हूँ, तो आप उसको मेरी क्लास को एनरोल कर सकते हैं। वो एक दिन पहले लॉन्च हो जाती है, ठीक है, जिस दिन क्लास होती है उससे एक दिन पहले मैं लॉन्च कर देती हूँ। ठीक है, अपार्ट फ्रॉम that Unacademy के ऊपर मेरा जो है plus course, batch course Talveer sir के साथ लॉन्च हो चुका है। वो आपको उसमें कंप्लीट कोर्स करवाएंगे पेपर 1 का, मैं आपको पेपर 2 कंप्यूटर साइंस कवर करवाऊंगी। ठीक है, तो ये आप प्लस क्लासेस की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, उनको अटेंड कर सकते हैं, और निशा एम रेफरल कोड के साथ आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। 1 ईयर की डिस्काउंटेड फीस अनअकैडमी के ऊपर जस्ट 13,000 है। जैसे आपने देखा होगा इंस्टीट्यूट्स में 40-50,000 कम से कम फीस होती है यूजीसी नेट की प्रिपरेशन की, पर अनअकैडमी के ऊपर चार्जेस बहुत नॉमिनल है, तो आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, स्टार्ट करेंगे आज के फर्स्ट टॉपिक के साथ। तो मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को एक क्वेश्चन दिखाया था, that was related to Gouraud shading and Phong shading. ठीक है, फोंग एंड गौरंड के बारे में वो आपसे ट्रू पूछ रहा था। पहले उसने लिखा था Gouraud required more computations. Gouraud shading में बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन रिक्वायर्ड है, किससे ज़्यादा, फोंग से ज़्यादा। तो ये बिल्कुल गलत है, ये फॉल्स है, क्योंकि ज़्यादा कैलकुलेशन किस में चाहिए, फोंग में। Gouraud shading linear interpolate the colour of an interior pixel from the colour at the vertices.
गॉरंड शेडिंग में कहते हैं इंटीरियर कलर जो है वो भी वही वर्टेक्स के ऊपर लगता है, this is true. Phong shading क्या करता है, वेक्टर नॉर्मल, नॉर्मल ड्रॉ करता है, मतलब परपेंडिकुलर, जो नॉर्मल के ऊपर वर्टेक्स के ऊपर कलर होता है वही इसमें मेन होता है। इसमें जो इंटीरियर में है वो कलर मेन होता है। तो बी एंड सी दोनों ट्रू थे, जिसके कारण थर्ड ऑप्शन आंसर आया था। पर फिर मैंने बताया था आपको कि पॉइंट वो कुछ भी पूछ सकता है। चलो तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले गॉन्ड शेडिंग का नेम जो है हेनरी गॉन्ड के ऊपर पड़ा है और ये फर्स्ट पब्लिश कब किया गया था, गॉन्ड शेडिंग 1971 में, ठीक है। फिर उसके बाद each polygon has one normal vector per vertex. इसमें क्या होता है, हर एक पॉलीगन जो है, पॉलीगन क्या होता है जिसके मैनी फेसेस ऑन, जैसे ये पॉलीगन है, ठीक है, one normal vector per vertex, हर एक वर्टेक्स के ऊपर नॉर्मल वेक्टर होता है। But instead of interpolating vector, the colour of each vertex is computed and then interpolated across the surface of polygon. तो इसमें होगा क्या, colour of each vertex is computed, हर एक वर्टेक्स का जो कलर है उसको कंप्यूट किया जाता है और उसको सारे सरफेस के ऊपर इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है। अब हम कंपैरिजन देखेंगे फॉन्ग शेडिंग का क्या है। फॉन्ग शेडिंग जो है वो वुई टोंग फॉन्ग के नेम के ऊपर है, 1973 में ये एस्टेब्लिश हुआ था। इसमें क्या होता है, each rendered polygon has one normal vector. इसमें क्या था, प्रीवियस में गॉरंड में क्या था, हर पॉलीगन में हर वर्टेक्स के ऊपर एक नॉर्मल है, बट इसमें जो रेंडर की गई है, रेंडर का मतलब क्या है, जो एक तरह की ड्रॉ हो चुकी, ठीक है, has one normal vector per vertex, her vertex के लिए नॉर्मल वेक्टर होता है। शेडिंग is performed, इसमें शेडिंग की जाती है किसके हिसाब से, सरफेस के ऊपर, ठीक है, जहां जहां पे ये आपके कलर्स इंटरसेक्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू that shading होती है। पर गॉरंड में उतना रियल इफेक्ट नजर नहीं आता जितना फॉन्ग में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, compute illumination at the border vertices and interpolate, ठीक है। इसमें जो बॉर्डर है उसके ऊपर जो है इल्यूमिनेशन होती है। इसमें फॉन्ग में क्या होता है, पॉलीगन सरफेस के अकॉर्डिंग इल्यूमिनेशन होती है। नेक्स्ट क्या है, interpolate colour along edges and scan line, scan line के थ्रू या एजेस के थ्रू इंटरपोलेट करता है, interpolate normal instead of colours.
अब नेक्स्ट क्या है, इसमें जब भी हम गॉरंड शेडिंग की बात करते हैं ये ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा कैलकुलेशन की नहीं जाती, लेस कैलकुलेशन होती है जिसके कारण कॉस्ट कम हो जाती है। फॉन्ग शेडिंग ज़्यादा एक्सपेंसिव है क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन की ज़रूरत पड़ती है, तो जितनी ज़्यादा कैलकुलेशन होएगी उतनी ज़्यादा कॉस्ट के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। Interpolate colours along edges and scan line, ये पॉइंट मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था। इंटरपोलेट कलर्स, ठीक है, इसमें भी क्या है, इंस्टेड ऑफ कलर्स, नॉर्मल्स को इंटरपोलेट करेगा वो instead of colour. Processing and processing time जो है इसमें मॉडरेट चाहिए एंड इसमें गुड क्वालिटी पिक्चर होती है इसलिए ये स्लो भी है। जो गॉरंड है वो कंपैरेटिवली फास्ट है। नेक्स्ट है इल्यूमिनेशन एट बॉर्डर वर्टिसेस, इसमें क्या था, illumination at each point of polygon surface. ये इल्यूमिनेशन जस्ट बॉर्डर के ऊपर की गई है, लेकिन इसमें इल्यूमिनेशन हर एक पॉइंट के ऊपर, मतलब सरफेस में अंदर डायग्राम में सभी जगह पे इंटरपोलेशन की गई है, ठीक है। It can introduce anomalies, इसमें एक एनोमली आ जाती है that is match bands, लेकिन इसमें मैच बैंड का जो इफेक्ट है वो कम हो जाता है, इसमें ज़्यादा होता है। Lighting equation used as each vertex, इसमें लाइटिंग इक्वेशन जो यूज़ की गई है ईच पिक्सल पे यूज़ की गई है। इसमें जस्ट वर्टेक्स, वर्टेक्स क्या होता है, ये, ये कॉर्नर्स जो है this is called vertex. इसमें डायग्राम का हर पिक्सल जो है उसके ऊपर लाइटिंग इक्वेशन लगाई है, तभी हमने इसमें रियल इफेक्ट नजर आता है फॉन्ग में, ठीक है। तो स्मूथ सरफेस होता है इसमें, स्मूथ एंड शाइनिंग दोनों सरफेस के लिए हम फॉन्ग यूज कर सकते हैं। तो this is the concept of Gond and Phong shading. तो इनमें से कोई भी जो है आप से एग्जामिनर पूछ सकता है क्वेश्चन का, क्वेश्चन किसी भी तरह का, तो दिमाग में ये रखिए कि Phong shading is much better, so that's why वो कॉम्प्लेक्स भी है, that's why उसकी कॉस्ट भी ज़्यादा होगी फॉन्ग की, ठीक है। गॉरन शेडिंग क्योंकि, अ, बेस्ट नहीं है, ठीक है, तो इसलिए वो सिंपल सी बात है, उसमें एफर्ट्स कम लगते हैं, इसलिए वो चीप भी है, ठीक है, एज कंपेयर टू that. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करेंगे, that is related to hard wired. Two statement यहाँ पे गिवन है और आपसे पूछा गया है कि दोनों स्टेटमेंट से बताओ कि ट्रू क्या है, फॉल्स क्या है। Hard wired control unit can be optimised to produce fast mode of operation. देखो, एक होता है हार्ड वायर्ड, एक होता है माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट, ठीक है। हार्ड वायर्ड में क्या यूज़ की गई है, वायर्स यूज़ की गई हैं किसी भी तरह के कंसेप्ट के लिए। लेकिन अगर माइक्रो प्रोग्राम की हम बात करें, वहाँ पे क्या यूज़ किया गया है, वहाँ पे कोडिंग यूज़ की गई है। तो हार्ड वायर्ड, Control unit. So what is used? Hardwired control unit जो है, ठीक है, ये fast mode of operations perform करता है। इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड में ये फर्स्ट जो ऑप्शन है ये बिल्कुल ट्रू है क्योंकि ये फास्ट है कंपैरेटिवली माइक्रो प्रोग्राम से, ठीक है, ये माइक्रो प्रोग्राम से फास्ट है। इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड में दो मेमोरी रेफरेंस होते हैं, ध्यान दीजिए। ये किसका टॉपिक है इनडायरेक्ट का? ये है हमारा एड्रेसिंग मोड का। दस एड्रेसिंग मोड होते हैं, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, ठीक है, relative, PC relative, then index, ठीक है, दस है, रजिस्टर, रजिस्टर इनडायरेक्ट। तो ये उनके बारे में क्वेश्चन है। एड्रेसिंग मोड में अगर इनडायरेक्ट है तो वहाँ पे मेमोरी रेफरेंस कितने लगते हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले इनडायरेक्ट में आप एक मेमोरी में जाते हो और वो आपको बताता है कि आपका ऑपरेंड कहाँ पे पड़ा है, तो one and this is two, total two memory reference लगते हैं, यहाँ पे भी इतने ही लिखा है, तो बोथ स्टेटमेंट आर ट्रू। फिर से वही बात आ जाएगी अब कि ज़रूरी थोड़ी है कि पेपर में वो हार्डवायर की यही बात या इनडायरेक्ट की यही बात पूछे। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका डिटेल में इलेबोरेशन दोनों टॉपिक्स की आप लोगों को करूंगी, ठीक है, सो that paper में चाहे हार्डवायर्ड माइक्रो प्रोग्राम चाहे एड्रेसिंग मोड का टॉपिक आ जाए, आप उसके क्वेश्चन को कर पाएँ अपकमिंग वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, that is related to Unix. Unix में फोक कमांड से रिलेटेड है। तो यहाँ पे एग्जामिनर हमसे पूछ रहा है कि एक फोक कमांड हमने अप्लाई की हुई है, P1 एक वे है, ये एक मेथड है, पहले एक फोक कमांड लगाई, फिर दूसरी, फिर तीसरी, ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, प्रिंट हैप्पी। तो अब वो पूछ रहा है P1 में हैप्पी एट टाइम प्रिंट हो रहा है, P2 में ट्वेल्व टाइम प्रिंट हो रहा है, क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? Let's check this detail. जब हम फोक कमांड कॉल करते हैं तो उससे एक चाइल्ड बनता है बेसिकली, तो वो चाइल्ड किसका बनता है, एक पेरेंट प्रोसेस का, ये है पेरेंट। फिर से एक फोक कमांड आई तो वो इसका भी आगे एक पेरेंट एक चाइल्ड बन जाएगा, इसका भी एक पेरेंट एक चाइल्ड बन जाएगा। फिर से नेक्स्ट एक फोक कमांड आई, फिर से क्या होएगा, एक पेरेंट एक चाइल्ड, एक पेरेंट एक चाइल्ड, एक पेरेंट एक चाइल्ड, इसका भी पेरेंट एंड चाइल्ड। तो कितने टाइम्स ये अब हमारे पास प्रिंट करवाएगा हैप्पी को, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, eight time is hundred percent correct answer. P one print eight time बिल्कुल सही है। तो स्टेटमेंट वन is true, जहां पे लिखा है स्टेटमेंट वन ट्रू है, ठीक है, वो ऑप्शंस में से आंसर आएगा ना, तो सेकंड ऑप्शन इसका आंसर आया है, ठीक है, ना ही इसका आंसर फोर्थ ऑप्शन है। या तो फर्स्ट ऑप्शन आएगा या फिर थर्ड ऑप्शन में से इसका आंसर आएगा। We have to check this, हमें जस्ट इसको चेक करना है, ठीक है, कि इसमें क्या हो रहा है। ये फोर्क कमांड है, हर एक फोर्क कमांड के बाद प्रिंटफ की जो है प्रोविज़न लगाई गई है। तो पहले क्या था, this is little bit different from that. चलो इसको भी अंडरस्टैंड करते हैं। तो P2 में क्या हो रहा है, फर्स्ट फोर कॉल्स टू प्रोसेस, ठीक है ना। तो जो फर्स्ट फोर कमांड है वो दो प्रोसेस बन जाएंगी, उससे एक पेरेंट एक चाइल्ड, एंड दोनों दो बार जो है हैप्पी प्रिंट करवा देंगी टू टाइम्स। फिर जो सेकंड है, सेकंड क्या करेगी, सेकंड में भी आगे दो पेरेंट एंड चाइल्ड बनेगा और, और ये फोर टाइम्स प्रिंट करवाएगी। फिर इसके बाद क्या होएगा, नेक्स्ट ये भी दो टाइम, ये भी two times, this is also two time, ये भी टू टाइम, टोटल आ गया एट टाइम्स, ठीक है। तो इन्होंने हमसे यही पूछा है कि P2 कितने बार डिस्प्ले करवा रहा है, ठीक है। तो P2 कितने बार डिस्प्ले करवा रहा है, देखिए चेक कीजिए, दो प्लस चार छः प्लस आठ फोर्टीन टाइम्स। इन्होंने क्या लिखा है, ट्वेल्व टाइम्स, ठीक है ना। कितने बार यहाँ पे प्रिंट हुआ, फोर्टीन टाइम्स प्रिंट हुआ, इन्होंने क्या लिखा है, twelve times, that is incorrect, वो गलत है, सिंपल, क्लियर, ठीक है ना। तो इसलिए इसका सही आंसर है कि statement one is correct but not statement two, तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। डन, ठीक है। तो मेन क्या है, आपको ध्यान रखना है कि क्या क्वेश्चन हमसे एग्जामिनर ने पूछा है, अकॉर्डिंग टू that हमें चलना है, ठीक है। ये हो गया option number third is correct answer. जल्दी ही मैं नेक्स्ट वीडियोस कुछ पोस्ट करूंगी जिनमें मैं डेफिनेटली आपको और सॉल्यूशंस पोस्ट करने जा रही हूँ। बस आप इन वीडियोस को कंप्लीट करते जाइए, because as a, as a teacher मैं आप लोगों के लिए ही पोस्ट कर रही हूँ। एंड फीडबैक देते रहिए आपको ये वीडियोस कैसे लगी, ट्वेंटी ट्वेंटी के सॉल्यूशंस है और अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितना पॉजिटिव वे से आप मुझे फीडबैक देंगे, वीडियो कंप्लीट करने के बाद डन का मैसेज पोस्ट करो, उतना पॉजिटिव वे से and within time before your exam मैं आपको क्वेश्चन कवर करवाऊंगी। इस सेशन में इतना ही, thanks a lot.